इन दिनों श्रेस ऐयर भारते क्रिकेट में एक चर्चा का विश्य बन गई हैं जिन्होंने हाल ही में खेली गई दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज में निराशा जनक प्रदर्शन करके दिखाया है श्रेस ऐयर स्पिन के विरुद्ध घातक बल्लेबाज हैं लेकिन जब बात आती है तेज गिन्बाजों को खेलने की तो श्रेस ऐयर आसानी से अपना विकेट गवा देते हैं श्रेस ऐयर के खिलाफ हर तेज गिनबाज एक ही रणनीती के साथ गिनबाजी कराता है विश्वी क्रिकेट में श्रेस ऐयर की कमजोरी के बारे में हर एक गिनबाज को पता चल गया है श्रेस ऐयर बाउंसर के खिलाफ आसानी से अपना विकेट गवा देती है दक्षिन अफ्रीका की गिन बाजों ने भी अईयर के खिलाफ इसी रन नीती का इस्तमाल करते हुए उन्हें चार में से तीन बार आउट किया था आपको बता दें कि ओवर्सीज में श्रेस अईयर का रिकार्ड काफी निराशत जनक रहा है उन्होंने स्पिन के विरुधी जादा रन बनाए हैं वहीं ओवर्सीज में उनके बल्ले से कई दोरों पर रन नहीं निकली है अब ऐसे में टीट्वन्टी विश्व कप के लिए श् नहीं बन पाती है अब इसी मुद्दे पर बात करते हुए भारते क्रिकिट के दिगज बल्लेबाज मदनलाल ने श्रेस अईयर को एक सलहा दी है आपको बता दे कि एक मीडिया संस्थान से बात करते हुए मदनलाल ने श्रेस अईयर के बारे में कहा कि अंतराश्वरे क्रिक विपक्षी ताली ताली बजाएंगी लेकिन वो आपको नहीं बख्षेंगे यहां कोई दया नहीं है वो उन्हें शॉट गेंद बाजी कराते रहेंगे जिस तरह की टकनीक मौजूद है उसके साथ कोई भी टीम विपक्ष पर कड़ी नजर रखती है 27 वर्ष ये बलेबाज श्रेयस अयर को हाल ही में उनके प्रदर्शन के चलते काफी अलोचनाओं का सामना करना पड़ा है उन्हें लगातार इसी बात को लेकर ट्रोल किया जा रहा है कि वो सिर्फ स्पिन को ही अच्छा खिल पाते हैं और मीडियम पेसर के आते ही श्रेयस अयर का बल्ला खामोश हो जाता है ऐसे में श्रेयस अयर विश्व कब के टीम में फिट नहीं बैठते हैं अगर उन्होंने T20 विश्व कब जो की ऑस्ट्रेलिया में हीला जाना है वहाँ पर भी ऐसा ही प्रदर्शन किया तो इससे भारते टीम को काफी नुकसान हो सकता है इस